जे स्री कृष्णा आईए जानते हैं जीतिया या जीवीत पुत्री का ब्रत कब है जाने नहाय, खाय, पूजा मोहोल, ब्रत्मियम और पारन का टाइम फिन्दू धन में जीतिया ब्रत का विशेश महत्व है इस दिन महिनाय संतान प्राब्ति और उनकी मंगल खामना के लिए जीवीत पुत्री का ब्रत रखती हैं मान्यता के अंसार जीतिया का ब्रत तीन दिन तक चलता है जीतिया ब्रत की सुर्वा सप्तिमी तिथी से होती है और इसका समापन पारण के साथ नौमी तिथी के दिन किया जाता है जीतिया ब्रत अश्विन माश की कृष्न अश्टिमी तिथी को रखा जाता है अश्टिमी की तिथी पर पूरे दिन निर्जर ब्रत रखा जाता है इस दिन जीमोत वाहन के पूजन का विधान है इस साल जीतियावरद 6 अक्टूबर 2023 दिन सुक्रवार को रखा जाएगा इस दिन महिनाएं अपने पुत्रों के लिए 24 घंटे का निर्जला ब्रत रखती हैं आईए जानते हैं जीतियावरद और पूजा विधी से जुड़ी पूरी जानकारी पंचांकी अनुसार अश्विन माह के क्रिष्न पचकी अश्टिमीति थी 6 अक्टूबर को प्रातह काल 6 बज कर 34 मिनट से शुरू होकर अगले दिन यानि 7 अक्टूबर को शुबह 8 बज कर 8 मिनट पर समाप्थ होगी सनातंधर में उद्याति थी मान है इसलिए 6 अक्टूबर को जीतिया ब्रत मनाया जाएगा जीतिया ब्रत का पारण 7 अक्टूबर 2030 को सुबह 8 बज कर 10 मिनट के बाद किया जा सकेगा बिल्कुल छट की तरह ही जीतिया में नहाय खाय होता है इस दिन महिनाएं सुबह-शुबह उटकर गंगा अशनान करती हैं और पूजा करती हैं अगर आपके पास आज पास में गंगा नहीं है तो आप सामान यशनान कर भी पूजा का शंकल्प ले सकती हैं नहाय खाय के दिन सिर्फ एक बार ही भोजन करना होता है जीतिया ब्रत का नियम क्या है छट के ब्रत की तरह ही जीतिया ब्रत से एक दिन पूर्व नहाय खाय किया जाता है इसमें ब्रती असनानादी और पूजा पाट की बार भोजन ग्रहड करती हैं और अगले दिन जलाव वास रखती हैं। इसलिए नियम के तह नहाय खाय के दिन भूल कर भी लहसुन प्यार, मांचाहार या तामसीत भोजन नहीं करना चाहिए। हाला कि कुछ महिलाएं मचली खाने के बाद जीतिया ब्रत रखती हैं। जीतिया मिथलांचल की नेपाली विवाहित महिलाओं और पूर्वी और मध्य नेपाल की थारू महिलाओं का एक महत्तोपूर तेवहार है। जीतिया ब्रत अपने पुट्रों की सलामती और लंबी उम्र के लिए किया जाता है। यह आमतर पर अश्विन कृष्ण अश्टिमी को प्रदोशकाल में किया जाता है। जीतिया में जिमूत वाहन भग्मान की पूजा प्रदोशकाल में की जाती है। जीवित पुत्रिका का व्रत कैशे करते हैं? जीतिया व्रत के पहले दिद महिलाएं सुर्योदै से पहले जाकर अशनान करके पूजा करती हैं और फिर एक बार भोजन ग्रहण करती हैं उसके बार पूरा दिद निरजला व्रत रखती हैं इसके बाद दूसरे दित शुबह सबेरे अश्नान के बाद महिलाएं पूजा पाठ करती हैं और फिर पूरा दिन निर्जला ब्रत रखती हैं ब्रत के तीसरे दिन महिलाएं पारण करती हैं नहाय खाय से शुरू होकर ब्रत और पारन के बार जीतिया का ब्रत पूरा होता है इस ब्रत में अंजल का त्याक, माताएं, संतान की दिरगायू, आरोग्य और शुख्मय जीवन की कामना के लिए ब्रत रखती है जीतिया में जिमूत वाहन भगवान की पूजा प्रदोश कार में की जाती है जीतिया ब्रत में क्या क्या खाना चाहिए इस अउसर पर महुआ की लिट्टी, गेहूं के आटे का दूब, पिठ्थी, देशी मतर, करी, जिंगली, तोरी की सबजी, अर्बी की सबजी, नोनी साब, पोई साब के पकोडे, कासी फल की सबजी, खीरे का रायता और नजाने कितने ब्यंजन खाए और खिलाए जाते हैं, जीतिया ब्रत में क्या क्या लगता है, जीतिया ब्रत के तीसरे दिन महिलाएं पारण करती हैं, सुर्य को अर्ग देने के बाद ही महिलाएं अनग्रहड कर सकती हैं, मुख्य रूप से जीतिया पर्व के तीसरे दिन जोरभा, मरवा की रूटी और नोनी का साख खाया जाता है अश्टमी को प्रदोशकार में महिलाएं जिमूत वाहन की पूजा करती है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसी लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल लोटिफिकेशन ओल पर सिट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसी पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद